आंगन अपनो का पल्लो अरे क्या हुआ ये लड़की कौन है? खटो, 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 दर्वाजा पल्लवी ख़ोग जोप लगी है से खटो, खटो, ख़ोग दर्वाजे को पल्लवी, पल्लवी बेटे, पल्लवी आरे, आम में लोच का बुलाओ क्यों कर ना? हीपस? हीपस DOES इस दEर इसमें, क्यों बथी है रुकियो रही हूं, क्या हुआ ख़ब शाहन थूच। यईदो प्चलिए? क्या हुआ क्या हुआ? यह उख वहाट पतली कमर है आपकी तुम सब ना हमारे ने लोकरो तुम सब दूँ कि ना ऐसी कि तैसी करतूंगा उस दिजो कुछ भी वा फ्लाइट मैंना उसके ले आम सॉरी वहाट जूरा वहाट मैं जटालवगी क्या है अभी एंडeट कर लेंगि आपकड़त adva मैंünde करता साल digital मैं जटाओ कि अज़ को कि अज़ करें दो नाँ में नाँ कि अज़ को कि अज़ करें। जोड जादा नहीं है लेकिन सर्का मामला है मैंने कुछ ओर टेस्ट लिखे हुए वो कर ले देखते हैं तो किस नर्स जो नहे रिपोर्ट्स डॉक्टर ने कहा है वो कब तक अएगे? जी देखे काल सुबह तक साब आ जाएगा ओके? अब प्लीज बाहर बैठे सर प्लीज वा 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 था आएगे? वा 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 क्या वाता है? वानली कुछ अचा हुआ हुआ तहुआ हुआ हम् कैसा बनाया है? कमाल! बहुत चाहँ यह बाभू सब कहां भीजी है फोन में कमाल है? बापा अगर यह बीजी है तो अगर यह कर्टोरी में हम ले लेगा आइडिया बोला नहीं है बेटा अकास जीजा तुझी सुना मतलब अगर तुम्हे नहीं चाहिए तो गुलाब जाम हम खा ले हाँ? गुलाब जाम हम? जी जी लीजे नहीं? चाह से जी प्लीस स्ट्रेंज नहां मेसिज का रिप्लाइग कर रहे है ना फोन लग रहा है क्या बाभू? कहां भी जी हो? अपनी फेरेंट मिटा ही छोड़ दी हम पस ऐसी मन नहीं था जब कोई आदमी अपना पसंदीदा खाना पी छोड़ दे ना तो मामला काम का नहीं, स्ट्रेस का नहीं दिल का रहता है जाज़ा जी क्या कुछ भी आप मतलब कहां गुलाब जामुन से आप रुमैंस की बात तक पहुच गे कोई लोजिक ही नहीं है एक्स्पिरियंस है जाज़ा जी एक्स्पिरियंस है लेकिन यहां पर ऐसी बात नहीं है यह एक कुलीग है उसकी तबियत खराब है बस वो ही पता कर रहा था तो यह जो कुलीग है वो होटेल में हैद्षी है भाईया हैद्षेफ जी और काभिल बंदा होगा एक टरीशिक पॉला काभिल तो है लेकिन बंदा नहीं है बंदी अ है बंदी है हें हें बल्दी है है चाचर जी आप बिना यह तरफ देखे लिए डेली से देखे ना आप भी हर बात पर बेस ड्रामा ही करते रहते ह। क्या हस आप दोनों को नहीं मानना ना ठीके तूमत बानों आप जारहं सोने बूर नहीं पुआ काहम धरी थाफ। थाश्मुद्दू देपोधी रुक, रुक, रुक… मुठना ए! रुक देए अप ठीक हो ना? अरे मैं ठीक हूँ, तो मेरी टेंशन मत ले, पर आप आप, आप, आप हैरी हूँ ना, आराम कर, डॉक्टर ने पानी पीने के लिए लाओ किया है, हुँ सब मेरी गलती है, बेवज़ तुम्हे फोन करके परेशान नहीं करना चाहिए था ady daself prueba, पाप दी शोरी हूँ क्यों रोह था उरहएं ते आप एंपा सब्सक्रात करत cowboy हाँ क्या हूँ आपको कुछ नहें वह बस काम की ना कुछ टेंशन चल रहती है काम की टेंशन होती है तो आप रोते नहीं हो इस सच बताओ, क्या हुआ था नहीं, कुछ नहीं, मैंने कहा नहीं, कुछ नहीं आँख खुली नहीं और शुरू हो गई पंचायत, हम? पापा, ये क्या हुआ, कैसे? कैसे? बता हूँ यसे लगा कि मेरी बड़ी दीदी एर होस्तस बन गई है, तो मैं अपाइलिट बन जा गई तो गाड़ी को एरप्लेन की स्पीज से जला रही है, थोक दी? मैंने कितनी बार काया है कि मुझे गाड़ी बिलकुल पसंद नहीं है, लेकिन मेरी कुछ बात सुनता ही नहीं है, क्योंकि बड़ी हो गई है किसी को तो बड़ा होना पड़ेगा ना? सुरू पहले तो ठीक हो जा, फिर लड़ लेना पापा से मुझे कोई लडाई नहीं करने है थी, इन्हें हमारी याद आ गई, बस बही बहुत है चोट का असर तुम देख रहे हैं ना दीपू? कुछ भी बोले जारी है अब क्यों स्माइल कर रहे हो? मैं तो यह सोच रही हूँ, कि तेरी चोट के वज़े से ना पापा बचके निकल गए आज आज अस्पिटल में तो चिल्ला तो नहीं पाएगी ना पापा को क्या फर्क पढ़ता है? हम जी है हमरे, इन्हें कोई फर्क थोड़ी ना बढ़ता है वे, अब बहुत हो गया हाँ, मना जोर से मारूँगा एक तुमें, कुछ भी बूले जारी है हूँ मिस्टर शर्मा, बस करिये, छोट लगी है सर पर रुलाएगे क्या मैं तनु को फोन करके आती हूँ, हाँ सॉर्य यह क्या लगा रखा है, दॉक्तर फिर मुझ पर चिलाएगे, पेशन का बीपी भढ़ जाएगा पेशन का बीपी क्यों बढ़ेगा? अरे आप तो रहने ही दीजे, पुरी रात रो रह थे पुरी रात रो रह थे पापा, सिस्टर, आप मेरा ले इनका बीपी चेक करें रहने दो, मैं खुद काई बीपी चेक कर लेती हूँ बाप को बोलो बेटी शुरू, बेटी को बोलो बाप शुरू बाप पुरू, अपाप धीपुदी से कहके पीपी के दवाई ले लेना प्रीज बेटे तुम पहले अपना ख्याल रखो, मैं अपना ख्याल रख सकता हूँ ठीक है? बराबर चिक अठागा ले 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 ना दवाई पीपी की ममा, मैं रेडी, जल्दी करो प्लीज, मेरी मीटिंग भी है हाँ हाँ, आरे हो गया कुसम, ये प्रतिमा तो बहुत पुरानी दोस्त है न तुम्हारी मा दीधी सौरी हाँ, बार-बार पोच रहे हूँ अरे, रवी की शादी में मिली तो है अपसे लड़की कहा तक पढ़िया है आर्ट में भी कॉम किया है दीधी, वो वीर है न कौन वीर? सुधीर का बेटा नहीं है सुधीर? वो नौ बजी वाले शो में आते है न, शर्मा जी उनका बेटा देखो, अब समय रहते उसकी शादी हो गई सब अच्छे से चल रहा है, वो बहुत खुझ है अब उसके बड़े भाई को इश्का भूच चड़ा है अब तो खुटाने कड़ा है उसका सारा बिजनिस वीर संभालता है दीधी, यह सारी चीज़े देखा करो न, कुछ सीखने कोई मिलेगा अकाश को पता चलेगा न कि उसे बिना बता है तुम यह सा प्लान कर रही हो तो अच्छे से सिखाएगा हम दोनों कोई अजी हाँ, अच्छे से सिखाएगा दीधी उसे आपने भले ही पैदा किया हू मगर बेटा तो चाची का है ऐसे कैसे लड़ लेगा अपनी चाची से इतना सा था तब पालने में मेरे साथ बगल में बैठा रहता था मैं मटर चिलती थी और याद है मुझे तब छे बजे वाला शोव मेने बस देखना शुरू ही किया था मैं मटर चिलती थी और वो छुटी-छुटी यह सीरियस पल्लवी का अचिदेंट लेकिन कब कलातो तो ठीक थी वो सर कल रात को पल्लवी वो वाली पल्लवी वो लड़ी मर्दानी वाली अजा सुनो मुझे लोकेशन बेजो हो हॉस्पिटल की माभी क्या भी या रहा है अर्या अकाश कहा रहा है अर्या बेठा मममा कुछ एमेजेंसियमा आपको रास्ती में से कॉल करता हा सॉरी कल रात को मिले थे टिप टिप बरसा पानी पानी नी आग लगा दी देख लो कुछ बो दीदी मुझे तो लगता है ना फ्लोराइट का पत्थर अंगुठी में जड़वा के पहनाना पड़ेगा वरना बच्पन की आदत है मेरा सोचे संजे डिसिजन लेने की याद है ना आपको कभी भी कहीं भी चला जाता था कभी रोड ट्रिप पे कभी यहां कभी वहां आज भी अगर तैश में आके कुछ ऐसा वैसा डिसिजन ले लिया ना तो लेने के देने पड़ जाएंगे पापा ने कहा था तंवी कि इतने रात को तुझे फोन ना करे इसलिए अभी फोन कर रही हो है कैसी बलो बलो ठीक है तो टेंशन मतले वैसे पापा और में है ना तुझे अप्डेट करते रहोंगे सुनना तनू तेरी हर में सब चीक है ना तन्वी मैं लंज तक वापिस आजमगी आज किट्टी है मेरी और राकेश ड्रॉप कर रहा है मुझे वैसे किसका फोन था वो दी दिपिका ती दीमत पैस्ट कंड्रोल बाले है ना उनका क्या यार रुची मेरी शादी थोड़ी ना है जो ती सारी सॉस की बॉटल्स ले आई है तू होटेल में पड़ी-पड़ी भी बचारी क्या करती बॉटल्स क्यों रुची हाँ एट पल सून थांक्यू आपको भी इसी ने परिशान किया होगा क्यों? मुझे तो सिर्फ मेरी होटेल की हेट शेफ परिशान करती है और कोई नहीं पता है नहीं चाची के डेली सोपस और तुमारी ये लाइफ फुल-on ड्राम है चलो बस हुआ सॉस और जैम दवाई खाने कर टाइम है हर बाहना नहीं चलेगा और नहीं तो क्या दवाई नहीं लेती ये लड़की और खाती नहीं है खुद ही डॉक्तर बनी है सारी दवाई इसको ड्रिप में मिला की चाहिए लो मुझे नहीं मसंदवाई का टेस्टो अरे दवाई अच्छी किसे लगती है अजिफ मुझे तो दवाईयां बहुत गयमी लगती है मैं रोज रात को डेसर्ट में दवाईयां खाता हूँ टेस्ट के लिए नहीं है हमारे ठीक होने के लिए बल्ली बच्चों बहुत करो इस्क्यूज मी बच्चों को ना इंजैक्सन से डर लगता है मुझे नहीं लगता कितनी बहादूर लडगी है हमारी बहादूर सिफ बाते बनारी है यह दवाई के नाम से कितना डरती है लो, खाओ ठीक है, मैं दवाई रख कर जा रही हूँ पर इस बार खानी पड़ेगी अच्छली मैं भी अब चलती है और तू ना अपना ध्यान रख, okay बाई बाई प्लीज बच्चों जैसा भी है प्लीज बच्ची नही होतों और प्लीज दवाईया खा लो, प्लीज मुझा नहीं पसंटेस, मुझा नहीं गाना वीग, तुम शेफ हो ना शेफ को तो हर चीज टेस करने चीए एक काम करो मुझा टेस्क्रताओ तव दवाईया कैसी है प्लीज हख Okay, अगर तुम्ही निआ टुमीगाइ जा तुम्ही दूрा तुम्हे कोडिट दूा दूगा व है कहा भाई है unto जाकश माद गाडी है प्रामिस प्रामिस थो प्रिसे हमें ही जा प्रामिस यू जा आओ क्या बात अच्थधर एक या ना या खाल दवायों को शेफ कॉन होता है, कितना गंदा टेस्ट है, लाओ दू हाँ चोकलेट स्प्रेड? वो गाड़ी में है बैग में? तो ले के आओ अरे अरे वहाँ वहाँ पापा भी ऐसी करते है, तुम एक दम पापा जैसे हो वह भी ऐसे जूट बोलके उल्लू बनाके मुझे दबाई किलातेते हैं और नहीं तो क्या बच्चों की सारी बाते थुड़ न माननी चाहिए क्या आप ऐसे क्या देख रही हो? थांक यू वो कल मैने इतना गुसा किया फिर भी आप नहीं गए और मुझे संभालने के लिए थांक यू एलो उंकल अलो बेटे अरे वा दबाई खाली समने पल लो पापा ये भी बिलकुल आप ही की तर है मुझे जूट बोला कि चॉकलेट स्प्रेड़ और दवाई खिला थी शामाज बेटे तुमने हिटलर के बंदू के सामने बिना डरे उसे गुली खिला थी हिटलर अंकल ये ना करेक्ट वड़ा आपकी बिटी के लिए पता है होटेल किचन में मैडम हिटलर के तरह हुकम चलाती है हम ये अच्छाया एक दिन हुआ नहीं मुझे हॉस्पिटल के बेट पे और आप दुरों ने मेरे अगेंस तीम बना दी अधिवे मैं चलता हम उंकल घर पे ममी को बिना बोले कुछ निकलाया था आप लिए प्लीज टेक्या एंड हिटलर जी प्लीज आदा हुकम मा चलाना किसी पह आप अंकल आप आप ले बिटे अशे लड़का अच्छा है हम बहुत स्वीट है तल रात में भी बहुत सपोर्ट किया मुझे अगर हमसे पुछेंगे तो हम आपको मूँ पर कहते हैं हम हमारे बेटे को आपकी बेटी का हाथ जिंदे की मेरा पकड़ने दे और आपको पते हैं स्टाफ के साथ भी बहुत स्वीट है ऐसा फीली ने होता हमे की बहुत नाहिल पानी पीना क्या हुँआ बापा आप क्यों अजानक नीम-चड़े करेले कि तरह बेहेव करेह वह अपने लडाइ तो नहीं खेंगे है मैं क्यो बाए लोड़ाइभा तु नहरे पानी पियो ना क्या हुँआ बापा आप टॉपिक क्यों चेंछ करेह मैं हां की है और करूँगा तेरे बारे में जो भी उल्टा सिदा बोलेगा उसे लड़ूगा कुछ भी बोले जा रहे है नॉटसंस पापा किसे ने कुछ कॉमेंट किया है क्या तुम्हें जो किया था ना बेटे बिल्कुल सही किया था मैं ही पागल हो गया हूँ मैरी आखों पे पट्टी बंदी हुई थी और ये चाठा लगना मेरे चहरे बहुत सब्स्रूरी था बंगे पापा आ मरोली ही आपा वो पारि मैंने गुस्तय में बहुत कुछ उल्टा सीदा बोलेगे तू साही क्यू बोले तुम मेरे बोजमन भी हो? तुम्हारे पापा की सोच इतनी छोटी नहीं हो सकती ज़िए जाता हूँ कि तुम जिन्दगी में आगे बढ़ा हूँ तुम्हारी जिन्दगी बनाओ, खुश रहा हूँ तुम्हारी ऐसा लड का मिले और तुम्हारी अपना है, तुम्हारी सोच को अपना है, तुम्हारे सपनों को अपना है अब तुम्हारी उस जिंदगी में मैं रहू या ना रहू, भूजरूही नहीं पापा झालबी check पता नहीं है यह लड़की क्या जादू करती है किसका जादू चल रहा है इसकी क्या जुरुवती मौम है मैं खा लेता ना कुछ साथ में लंच करने का प्लान था ना तो कर लेते हैं अब ठीक है पल भी मैं थोड़ी छोट लगी है बश्री जोके ना लेकिन लेकिन मौम यह जो बाप बीटी है इक तम अलग पीस है तोनों मैं इनके अंदर ना वो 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 बढ़क सकते है इस्पेशली पल्वी मैं जिस तरह वो च्लास लगाती है जह देव अंकल की इस्पेशली पनी तरह दोनों की कोईशन में पते हैं चलता की बाप कौन है इस्पेशली बाप कौन है इस्पेशली आप यह सॉस्ट्राइ करो तब आपको पता चलेगा क्या जादू करती है इस्पेशली बहुत होट है सॉस्ट्राइ ममा काफी इंप्रेस कर दिया पल्लवी ने तुमें तो तुमें लगता है कि जो कल उसने कहा वो सब सही है अफकोस गलत कहा है इंफक्ड आपको याद है अपने मुसे उस दिन क्या का था जिस दिन में अपसट था आपने कहा था कि बेटा इस लड़की को ना अपसलूट क्लारिटी है कि उसको लाइफ में क्या चाहिए और क्या नहीं उसके डुबए ना जाने के रीजन से एक तम सहीथ हैं शी राइफ मोब अर देखा जाए तरह था कि अपको अपकी तरह है जैसे आपने अपने करियर नी छोड़ और अपसे करियर की वाइस से घर में कुछ कॉम्परबाइस क्यों नो, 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 यू बैलसे रेली वेल and that's why mom, I respect you so much क्या? कैसे के देख रही हो? हाँ पता है मैं रोज रोज तारीफ नी करता लेकिन अब कर रहा हूं तो ले लो तुम्हे पसंद है पल्लुभी कर दो कर दो कर दो कर दो